जिन्दगी अपनी हो अब तो है तुमसे हर खुशी अपनी जब हो गया तुम पे ये दिल दिवाना अब चाहे जो भी कहे हमको जमाना कोई बनाए बाते चाहे अब जितनी हो हो अब तो है तुमसे हर खुशी अपनी तेरे प्यार में बद नाम दूर दूर हो गये तेरे साथ हम भी मशुहूर हो गये देखो कहा ले आ आई देखो दी अपनी हो हो अब तो है तुमसे हर खुशी अपनी तुम पे मरना है जिन्दगी अपनी हो हो अब तो है तुमसे हर खुशी अपनी ओम शांती आज इस अफसर पर आप सभी के संग अपने जीवन के कुछ संस्मरन कुछ ऐसे दिव्वय एक ऐसे अलाकिक अनभाव जो हम सभी को जीवन में कुछ नया करने के लिए ट्रीव करते रहते हैं किकी जीवन के जो दिव्वय अनभाव होते हैं वो हमारे जीवन को एक अलाकिक दुषष़ प्रदान करते हैं और हमें जब भी हम उसे याद करते हैं, तो जीवन परियंत हमको एक नवीन दिश्शा प्रदान करते रहते हैं, तो कुछ ऐसे ही दिव्य अन्भव आपके साथ शेयर करने का आज का अफसर है, तो आशा करती हूँ कि ये दिव्य अलौकिक अन्भव आपके भी कुछ काम आए हैं, जो कि समाज सेवा के लिए पर्मात्मा की तरफ से एक उपहार होता है, जो हम समाज में रहते हुए, समाज के कार्यों में सहयोगी बनते हुए, समाज के लिए कुछ अपना सहयोग देते हैं, तो उस पर्मात्म शक्ती ने कुछ ऐसा अन्भव कराया, जिसमें जीवन रंगता चला गया, शिरुवात में जैसे कहते हैं कि इंसान कुछ दिव्या अन्भूतियां करता है, ऐसे ही रात के समय में ऐसा लगता था वाइट वाइट पोशाक में कोई आता है, मेरा हमेशा संग अपनी दादी जी के संग रहते थे, तो लौकिक दादी, तो ऐसा लगता था, सोते समय ऐसा लगता था कि रात में कोई फरिष्टा चारो तरफ आता है, कुछ कोई आ रहा है, कोई कुछ कहना चाहता है, चंद्रमा से ऐसा लगता था, कि जैसे कुछ कोई पुका रहा है, मेरा academic knowledge या जो हमारी education हुई, वो related थी music से, संगीत गायन, उसमें वादन भी था, सितार भी था, तो ये संगीत में वातावरण होने के कारण, कभी कभी ऐसा लगता था, कि वो गीतों में कोई पुकार रहा है, कोई लाइने इतना अंदर तक टच हो जाती थी, फील होती थी कि जैसे किसी की आवाज मुखना होने के कारण अद्रश्य सक्ती कोई पुकार रही है कोई चंद्रमा से निहार रहा है कोई गीतों से पुकार रहा है और कोई कुछ सुक्ष्म अनभूतिया करा रहा है और वो अनभूतिया कुछ कराना चाहती है जब एजुकेशन चल रही थी उसके बाद थोड़े थोड़े समय के बाद वो अन्भूतियां होती रही और बहुत मगन कर देती थी एक कान्ट मिले जाती थी जैसे छत मिले जाकर के रात्री में क्योंकि कभी ऐसे किसी साथी के आशकता नहीं महसूस हुई ऐसा लगता था कि यह प्राकर्तिक चीजें मेरी साथी है और जो कि मुझे बहुत कमपनी प्रदान कर रही है जैसे कोई मेरे अंगसंग है जो कभी-कभी मुझे बहुत बुराईयों से भी बहुत दूर रखता है कि आपका जीवन कुछ अलग है ऐसे ही धीरे-धीरे एजुकेशन चल रही थी उसके बाद कुछ समय के बाद ऐसा ही चला और मेरी छोटी बहन पास में आश्रम था तो आश्रम में जाना आना उसने शुरू किया एक डांस आर्टिस्ट के उप में बाबा के गीतों में दया कृब स्टेड्य हला है, बाद अच्छा डांस करती थी जैसे बाबा ने उसके दवारा दुलवाया आप को भी चलना चाहिए, आप मुझे तयार करना चाहिए तो पहले उसका मजाग बनाया समझ में नहीं आता था कि क्या रास्ता वही है लेकिन दीरे दीरे फिर मन में आया कि चलो चल के देखना चाहिए तो वहाँ जाकर बड़ा अलग अन्भा हुआ क्योंकि वो एक ऐसा पवित्र स्थान था जाकर कि जैसे फ्रिक्वेंसी टच हो गई और फ्रिक्वेंसी टच होने के कारण ऐसा लगा कि जैसे मेरा जीवन यहां के लिए ही है कुछ समझ में नहीं आ रहा था कुछ याद ऐसा नहीं आ रहा था लेकिन ऐसा लग रहा था कि जैसा मेरा जीवन यहीं के लिए है और यहां पर मेरा कुई बहुत महत्तुन वोल रहा है रहेगा तो ऐसा लगता था कि अभी तो आज मुझे कोई पहचान नहीं रहा है और कोई देख नहीं रहा है लेकिन कुछ न कुछ ऐसा दिव्य यहाँ पर होगा तो दीरे दीरे उसके साथ जाना तो हमारी बड़ी दादी जी जो दिलारी दादी आई बर्मा भुजन था मम्मी पापा भी आए उन्होंने कहा कि तो मेरा बड़ा शौक था देख देख के वाइट वाइट तो धूंड के अपने पास जो भी वाइट कप्रे थे वो पहन के पहन है लोगों ने बड़ा देहान से देखा उसके बाद फिर दादी ने कहा कि आपको ब्रह्मा कुमारी बनना है तो बिना सोचे संझे ही ऐसा मूर से निकला हां हां कुछ नहीं सोचा था कि उसके बाद मेरे जीवन में परमादार्णी है सरता देदी जी का आना हुआ और लेकिन उसे पहले आशादीदी की द्वारा भी बहुत पानला प्राप्त हुई और इस रश्य को देख करके ऐसा लगता था कि यह कहां कहा है यह बहुत दिव्वे है बहुत अलोकिक है और यही मेरा लक्ष है लेकिन कुछ समय के बाद फिर जैसे कॉमन हो गया साधारन हो ग दुनिया थी फैशन की दुनिया इतनी नहीं लेकिन हाँ पैशन की दुनिया थी एक इसमें रंगा होने के कारण एक दुनिया का अकरशन था लेकिन धीरे धीरे जैसे कोई आवास खीच रही थी बुला रही थी सुमवार का व्रत रहते थे एक माता जी आजपासी में रहती थी तो वो हमारे मीडिया पत्रिका देने आती थी तो मम्मी एक बार उनसे कह रही थी कि आपकी पत्रिका में ये फोटो बहुत आते हैं वो समझाने लगी कि बैंजी ये फोटो तो सेबा के लिए होते हैं सिफ आती हैं लोगों को तो हम सुमवार का व्रत था ऐसे ही व्रत में खाने से पहले ही बड़ ध्यान से उनकी बाते सुन रहे थे तो हमने का माताजी आप क्या हम आ सकते हैं तो मुझा बड़ा अस्चेर लगा कि तुम्हारे पास टाइम कहा है पहले कॉलेज है फिर कोचिंग है फ लेकिन उन्होंने जो जो सुनाया नहीं लगा कि पहले से कुछ सुना हुआ है और धीरे धीरे 2-3 दिनीनी हुआ था तो ऐसी खीच हुई अंदर से कि फैसा लगई कोई खीच रहा है मुझे कहा जाना है यह पता नहीं है लेकिन कोई का ही खीच रहा है कॉलेज जाने का मन नहीं हो रहा था पुजा की कमरे में बैठे थे दीरे दीर लगा कि कहां जाएं तो कहां उनके हां मता जी कहां तो शाम को जाएंगे और ये भी पता नहीं था कि वहीं जाने के लिए मन खीच रहा है कहां जाने के लिए खीच रहा है फिर आटो में बैट करके कॉलेज गए रास्ते में गीत बज़रा था वो फिल में गीत था साजन मेरा उस पार है मिलने को दिल बेकरार है तो अच्छा लगा और शाम को जब उनके यहां गए तो धीरे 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 डिवलोग की कन्भों ऐसे धीरे धीरे बहुत होते गए वो भी घर में मना किया गया कि आप नहीं जा सकते ऐसे समय आपके पास कहां है तो जब वो बात अच्छी लगने लगी तो मजबूरन बिना बताय जाना पड़ा और जाते हुए रोज जाना हुआ धीरे धीरे माबाब को यह लगा कि इतना रोपने के बावजूद भी अगर नहीं जाना रुकरा है तो क्या किया जाए धीरे धीरे एजुकेशन लाइफ खतम हुई सर्विस करी इसलिए कि बाहर निकलने को मिले ताकि जाने का कुछ हो सके पिर उसमें भी टाइम नहीं मिला तो कैसे भी करके गए योग किया कभी भी जैसे थोड़ा सा भी टाइम नहीं मिला नहीं जा पाए तो बाबा ने किसी को भेजा और ऐसे बड़ी सकती से बड़ी मम्मी ने रोकने का प्रयास किया ये सोचा कि किसी ने कहा कि कुछ जादू टोने का प्रयोग किया जाए तो शायद रुक जाए तो करवाने ही जा रही थी लेकिन उनके मन में जैसे बाबा ने टच किया कि इतना करने के बाद अगर कुछ नेगेटिव हो गया तो जैसे उनके कदम रुख गए और उन्हें भी दिव्यन भूती हुई कि जैसे मुझसे कोई कुछ कह रहा है तो धीरे धीरे ऐसे ही उन्होंने पहले तो बहुत प्रहत्न करें फिर जैसे धीरे धीरे एक बार एक बहन ध्यान में बैठी थी उनका पाड था संदेशी का तो पहले ही उनसे हमने कहा कि दीदी आप ये बाबा से पूछ के आना कि बहुत प्रॉब्लम आती है मम्मी बहुत कुछ कहती है तो उन्होंने ध्यान में जाने के बाद हमने दिये से पूछा दिदी क्या कहा बाबा ने क्योंकि मम्मी पीछे से आकर बैठती थी बहुत दर भी लगता था उस समय और बहुत नाराज भी होती थी कभी-कभी और सेंटर पर रहने वाले हमारे चुति चपल छुपा दिया करते थे कि पताना चले तो उन्होंने कहा कि ये जो आज बच्ची के जीवन में जो आज काटे हैं ये ही इसके लिए एक दिन फूल बनेंगे लेकिन इसे सेनी शक्ती बनना पड़ेगा तो जैसे आज भी वो आवाज वो बहुत ही पुराना बहुत दिन गुजर चुके हैं उस बात को लेकिन जैसे लगता है कि जैसे वो बाते इतनी ज़्यादा सत्यसिद्ध होती जा रहे हैं और सबसे बड़ा गहरा अनुभाव एक रिष्टे का क्योंकि जब हम अपने उम्र अपने शारिरिक उम्र के दहलेच पार करते हैं तो कभी बहन, कभी बेटी, कभी एक प्रेमी के तौर पे, कभी पतनी के तौर पे, कभी मा के तौर पे एक फीमेल जब अपनी जिम्मेवारिया निभाती है तो वो जैसे कि इकागर हो जाती है वो दुनिया से कुछ डिटाच हो जाती है फिर वो अपने लिए नहीं जीती है अपनों के लिए जीती है तो ऐसा ही कुछ हुआ ये जब क्रॉस होने लगया जीवन तो उसके बाद जो बाबा ने जो अन्भूतियां कराई आज तक तो असा लगता है कि वो क्या-क्या सिखाना चाहते हैं और वो एकागरता वो कुछ गीत आज भी मेरे कान में जब पढ़ते हैं तो असा लगता है कि कोई खीच रहा है कोई अंदर से कोई ट्याली पैथी की तरह कोई जैसे याद करता है और वो याद जैसे मेरे तक तौच जाती है और जैसे कि हमको नया तरो ताजा कर जाती है दुनिया में कभी किसी कि अकाशनों में साधन सुविधाओं में बुद्धी नहीं जाती क्योंकि कहते हैं कि तूटने लगे होसला अगर तो ये याद रखना बिना मेहनत के तक तो ताज नहीं होते धूंड लेते हैं अंधेरों में भी अपनी मंजिलों को जुगनू कभी किसी रौष्णी के महताज नहीं होते हम जिसमें अपने जीवन साथी के साथ चलते हैं तो उसमें हम बहुत अनभवी हो करके चलते हैं तो हम दूसरों को भी अनभव कराने के भी हकदार हो जाते हैं और स्वयम भी अनभवी बन करके हम सच्ची सीताएं बन करके सच्ची पार्वतियां बन करके उस अपने साजन के लिए उस अपने पिता के लिए उस अपने हर रिष्टे के लिए एक बार रक्षवंदन में सबको राखी का नियोता दे करके आ रहे थे ठक करके बैठे बाबा के रूम में तो यह मन में आया खिए बाबा सबको तो देकर आए हैं सुबह सुबह तो आपको सबसे पहले आना है आप तो मेरे सबसे पहले भाई हो फिर कहकर के फिर तैयारीयों में वेस्ट हो गए सुबह नहीं आया याद फिर जब तयार होकर के कद्धी पर बैठे भोग लगाने के लिए कि तम से जैसे टच किया उसी ने कि देखो तुम तुम तो मुझे कहके भूल गई और मैं तो कब से आया हुआ बैठा हूं आज भी वो अन्भव वो जैसे कि कितना प्यारा है, कितना अपना है और उसके तचिंग के बिना यह जीवन चलाना यह जीवन वो अच्छा तो बहुत लगता है लेकिन वो अन्भव करे बिना ये ब्रहमा कुमारी जीवन ये समर्पित जीवन जैसे अधूरा है और इस आध्य अधूरे जीवन को चीने में वो मज़ा नहीं है वो रमलिक्ता नहीं है क्योंकि ये कोई साधा जीवन नहीं है जब speaking course कर रहे थे तो लोग बहुत तरीके से अंदर की भावनाओं को जानने की कोशिश करते थे कोश्चिनों के माध्यम से लास्ट में उन्हें क्योंकि इंशोर के रंग में रंगा हुआ ये जीवन है तो लास्ट में उन्हें यही अन्भूती होती थी कि नहीं आपकी बातों में कुछ खास है वो खास और कुछ नहीं था वो खास वही तो था और वो कहते थे कि आपका जीवन तो वाइट है नहीं इस वाइट रंग में सातों रंग समाए है तो हमको सच्ची मीरा बना देता है सच्ची सीताएं बना देता है क्योंकि वो बहुत रम्रीक है वो हबारे जीवन का एक एहम हस्सा है इस हिस्से के बिना आज क्योंकि यह कहा जाता है कि तेरा तुझको अर्पन क्या लागी मेरा तो अर्पित हो गया है, समर्पित हो गया है ये जीवन, अपना रहा ही नहीं है, तो एक मा की तरह, एक घर को चलाने वाली मुख्य, लाइफ पार्टनर की तरह बुद्धी जाने का कोई ताइम ही नहीं है कोई मौका ही नहीं है कोई समय ही नहीं है क्योंकि समाज आज जिस एक ऐसे महौल से गुजर रहा है तो उसने कहा हुआ है कि अम्रत बेले वो कान में आवास पढ़ती है कि दुखियों की चीतकारे क्या तुम तलक ना आई क्या भक्तों की पुकारे देती नहीं सुनाई तो जैसे वो जगा देती है, वो सुनाई देती है तो ऐसा लगता है कि जैसे वो सकाश हमें आज देनी है क्योंकि पहली बार परमात्मा पिता के कारियों में लगने पर जब यह बताया गया कि आप अपने घर में कितना भी कारे करेंगे, लौकिक के लिए कुछ भी कर लेंगे लेकिन अगर भगवान के निमित्त बनाए हुए स्थानों पर एक गिलास भी यहां से उठाकर दूसरे स्थान पर रख देंगे तो आपका भाग्य बनता है यह बात बहुत टच कर गई, आपके भाग्य का आपको आपसे कोई भी छीन नहीं सकता और नहीं है आपको कोई भी दे नहीं सकता तो हमारा भाग्य स्वयम चल करके हमारे पास आता है लेकिन हमें क्या करना है, हमें उस ऐसे दुनिया में जाने के लिए वैसा अनभवी बनना है तो यह अनभवों की श्रेणी में वो परमात्मा पिता, वो हमारा प्यारा बाबा, हमारा जीवन साथी हमें लेकर के आया है तो जब उस लाइफ से इस लाइफ में आए तो दो लाइने बहुत याद आती थी जिसे कहते हैं ले तो आए हो हमें सपनों के गाओं में प्यार की छाओं में बिठाए रखेना वो हमारा सचा साजन हमको प्यार की छाओं में बिठाए हुए है लेकिन हम कितना बैठ रहे हमें हमारे पास कितना टाइम है उसको निहारने के लिए उसको देखने के लिए उसको महसूस करने के लिए उसने हमें सब दिया है कुछ भी ऐसा नहीं है जो उसने में नहीं दिया है या अभी अगर हमें लग रहा है कि वो चीज हमारे पास शायद नहीं है तो उसका भी कुछ कारण है वो हमें बहुत गहरा और बहुत अनभवी बनाना चाहता है तो ऐसे सच्चे साथी को आज हमें कितना अपने जीवन में महसूस करना है क्योंकि जैसे कहते हैं कि ये जो आज चारू तरफ माहौल एक प्रिटिकल बनता जा रहा है चारू तरफ सोलूशन्स भी है हमें पता भी है प्रिकॉशन्स भी है हमें पता भी है लेकिन जैसे हम थोड़ी कमजोर से पड़ गए हैं हम होपलेस हो गए हैं तो वो चीजे हमारे अंदर फिर से नया रंग कैसे लेकर के आए इसके लिए मेडिटेशन की एक ऐसी प्रक्रिया है जो कि हमें बहुत अंदर तक मजबूत बनाती है और कितने भी साल हो जाए आप सीख रहे हैं लेकिन प्रैक्टिस मेक्स मैं परफेक्ट कई-कई छोटी-छोटी चीज़े हैं जैसे की मानिची छोटी से कोई भी छोटी भी गल्ती की हो कभी एक spelling में भी गलती की हो तो जैसे अपनी विशेय योग के स्थान पर बैटते ही वो मुझे ऐसे टच करते हैं कि यसा लगता है कि उन्होंने बता दिया कि आज तुमने देखो ये गलती करी है बड़ा अस्चरे लगता है ये कैसी अद्रश गुप्त शक्ती है क्योंकि उसका बनने के बाद भी उसके रंग में रंगना ये एक बहुत अलग अनुभूती है और जीवन धन्य हो जाता है क्योंकि जब ये लगता है कि आप जो जैसा रखोगे जैसा जहां भी बिठाओगे जो भी पहनाओगे जो भी खिलाओगे हमें उसमें राजी रहना है तो ऐसे ही जब जीवन में कोई भी चीज आती है तो उसके अनुसाद अपने आपको अरजस्ट करना ढालना ये हमारे प्रेम का सबसे बड़ा सबूत है और हम आत्माओं को हम बाबा के उस परम सत्ता के विशे सात्माओं को विशे संतानों को इस पे बहुत ध्यान देना चाहिए हम कहते हैं कि किसी ने पहले सुनाया था कि एकए साधे सबसधे सबसाधे सब जाए एक पत्नी अपने पती के घर में आती है तो अगर उसको उसका है करेक्शन अच्छा है तो पूरे घर में उसका हर कुछ अच्छा चलता है ऐसे ही अगर हमारा हमारे बाबा के साथ हमारे उस परमात्म अलोकिक पिता अलोकिक प्राणों का पती के साथ हमारा connection अच्छा है तो हर किसी के साथ हमारा अपने आप adjustment अच्छा हो जाता है तो जीवन में इनी चीजों को हम follow करते जाएं और जैसे कहते हैं कि हर इंसान की जीवन का एक लक्ष होता है एक स्वाभिमान होता है हमारे जीवन का भी इतना बड़ा स्वाभिमान है कि लोग देश के लिए जब गीद गाते हैं तो देश में वो हमारे परमधाम देश से आया हुआ हमारा सच्चा सम्मंधी उसके लिए भी दोलाईने कितनी फिट बैठती है कि देखो कहते हैं कि तू मेरा कर्मा तू मेरा धर्मा तू मेरा अभिमान है ए वतन महबूब मेरे तुझ पे दिल कुरबान है हम जीएंगे और मरेंगे ए वतन तेरे लिए दिल दिया है जां भी देंगे ए नम तेरे लिए उस परमशक्ति के लिए उस सच्चे साजन के लिए सच्चे समंधी के लिए हमारा जीवन हमारी अंतिम सांस से निवच्छावर हो जाए अंतिम सांसों तक ये जीवन श्रीमत पर चलता रहे बेरे जीवन से हमेशा हमारे बणों को और हमारे उस परम संदक्षक पिता को एक प्रेणना यह ऐसा लगे कि हाँ कि एक फक्र का एसास हो एक गौरव का एसास हो ऐसा ये जीवन सदा हमेशा चलता रहे और जीवन में कभी भी ऐसा दिन ना आए कि मेरी आप से दूरी हो उस परम शक्ती से जो मेरा अपना है उससे कभी भी दूरी ना हो और हमेशा ये मुझे याद रहे कि उसका बनने से ही मेरे जीवन का कोई मूल्ले है यही मेरे जीवन की वैल्यू है एक मूल्ले है यही moral values हमें अपने जीवन में धारण करनी है क्योंकि सबसे बड़ा मुल्य यही है हमारे जीवन का कि हम उनके हैं और वो हमारे है उनके द्वारा ही मेरे जीवन का कुछ मुल्य बना है नहीं तो कितना भी पढ़ाई लिखाई के बाद कितनी भी जॉब के बाद कितनी भी संसादनों के भौतिक पदार्तों की प्राप्ती के बावजूद भी एक साटिस्फेक्शन एक सच्चा रिलेशन एक सच्चा प्यार यह प्राप्त करना बहुत ही रेहर हो गया है जो हम आत्माओं को मिल रहा है इसके लिए आज आप लोगों के समक्षिये सुना करके यह अनभाव यह अपने संस्परण बहुत बहुत अच्छा मैसूस हुआ और आप सभी हम सभी इन चीजों को अपने बार बार सुने और खुद और अपना अच्छा जीवन बनाने के लिए मेरे जीवन में और बहुत सी प्रेणाय आएं और सभी की दुआएं मिले और सभी की दुआएं लेने लाइक कुछ कारे कर सके हैं इस जीवन में क्योंकि एक दो लाइनों से समाप्त करना चाहेंगे मधुबन खुशबू देता है सागल सावन देता है जीना उसका जीना है जो औरों को जीवन देता है मधुबन खुशबू देता है सूरज ना बन पाए तो बन के दिपक जलता चल फूल मिलेया अंगारे सच की राहों पे बढ़ता चल दिल वो दिल है जो औरों को अपनी धड़कन देता है जीना उसका जीना है जो औरों को जीवन देता है मधुबन खुशबू देता है चलती है लहरा के पवन किसा सभी की चलती रहे लोगों ने त्याग दिये जीवन किप्री दिलों में पलती रहे प्यार दिलों को देता है अश्कों को दामन देता है जीना उसका जीना है जो औरों को जीवन देता है मधुबन खुशबू देता है ओम्ष्ण